हेलो एवरीबॉडी, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Success Haryana. और बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत भाई आपको बधाई और आप सभी का जिनका भी भाई का सिलेक्शन हुआ और जिनका नहीं हो पाया तो भाई आप को अगले सीईटी के लिए बेस्ट ऑफ लक। थोड़ी मेहनत और कीजिए, थोड़ी सी कसर रह गई आपकी। और भाई एक ही बात कहना चाहूँगा भाई, कट ऑफ गई आसमान में बिल्कुल, इस इतनी उम्मीद नहीं थी जितनी गई है, ठीक है। बाकी मैंने भी कट ऑफ कोई कम नहीं बताई थी आपको, मैंने भी डाटा अच्छा सा आपको कलेक्ट करके ही बताया था। लेकिन जो कट ऑफ मेरी 100 नंबर में से मैंने बताई थी वो कट ऑफ इनकी 95 में से आई है लगभग, उसके पास ही। मैंने भी कट ऑफ लगभग यही 76 77 के आसपास आपको बताई थी, देख लेना मेरी वीडियो। लेकिन मैंने बताई थी वो 100 में से, लेकिन इनकी वो कट ऑफ कोई 95 में से, यानी कि कट ऑफ बहुत आर पार। तो मैं आपको बताऊंगा, एक तो भाई रिजल्ट आ गया रात को, आपको पता ही होगा, तो मैं थोड़ा लेट बना रहा हूँ वीडियो। अब इसमें समझने की बात है दो तीन चीज़ें, अगर आपका सिलेक्शन इसमें हुआ है तो आप इसको अच्छे से समझ लेना कि कहाँ पे Joining करनी है, आगे क्या होगा, क्या कुछ है। और उसके लिए मैं आपको प्रेफर करूँगा कि मेरा टेलीग्राम का ग्रुप है, डिस्क्रिप्शन में इधर लिंक मिल जाएगा और वहाँ पे मैं आपको सारी चीज़ें शेयर करता रहूँगा, क्योंकि हर चीज़ की वीडियो बार बार नहीं बनाना, ना टाइम मिलता ना ही आप लोग, मतलब आपका भी टाइम वेस्ट होगा। अब वीडियो बना बना कर अगर मैं हर चीज़ को वीडियो में बताऊंगा तो मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा भाई, जो जो प्रोसेस होगा सब फटाफट से जुड़ जाओ। पहले तो टेलीग्राम पर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहाँ से Success Haryana के नाम से। देखो इसमें एक चीज़ दिखाई है, पहले तो समझ लेना अच्छे से, अगर आपका सिलेक्शन इसमें है तो। कॉमन कैडर मतलब जिनको विभाग मिला है, डिपार्टमेंट मिला है, वो सीटें ये थी, ठीक है। टोटल सीटों की बात है। हरियाणा एग्रो ये है, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाला समाज कल्याण ये है, बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ये है। और भाई रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा भाई, ये मान लेना कितने 565 मैसेज आ चुके हैं व्हाट्सअप पे, 565। अब कैसे करूँगा रिप्लाई, आप खुद सोचो, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ टेलीग्राम पे मैं खुद ही डाल दूंगा, मुझे पता है क्या क्या पूछना आप लोगों को, ठीक है। तो टेलीग्राम पे जुड़ जाओ। Haryana dairy development corporation federation में बताया था ये, ये है, इतनी सब पोस्ट है, चलो इसको आपको पता ही है, छोड़ो। टोटल पोस्ट पड़ी 13,657, ठीक है। वैसे सीटें बढ़ने की थी सूचना, लेकिन अभी इन्होंने वही दिखाई जो पहले थी। लेकिन रिजल्ट जो मैंने कहा था लगभग 11,000 का आएगा, वही अभी भी नींद आ रही है भाई, <laughs> ठीक है। तो उतना ही रिजल्ट आया 11,000 का। अब सुन लेना जो इश्यूज आ चुके हैं, मैंने दे, कुछ देख भी लिए मैसेज, कुछ इश्यू भी आपके हैं वो भी बताऊंगा। और कुछ जेन्युइन इश्यूज है, कुछ को थोड़ा समझने में थोड़ी ए, मतलब नहीं समझ में आया कि क्या मामला है। तो सुनो, देखो ये जो रिजल्ट है ना, ये आपका आया है सी ई टी स्कोर और सी ई टी मार्क्स के आधार पे। अब ये क्या चीज़ है वो बताऊंगा। देखो यहाँ पे लिखा भी है, ये जो रिजल्ट है ये दिखाया गया भाई आपका जो कैंडिडेट का रिजल्ट है ascending order of roll number, ठीक है। ये मेरिट नहीं है, यानी कि मेरिट डिसेंडिंग ऑर्डर नहीं है मेरिट का, ये सिर्फ रोल नंबर के अकॉर्डिंग लिखा है। और जो सिलेक्शन है, ये जो सिलेक्शन है यहाँ पे लिखा है selection for the below mention candidate is independent of their claim socio economics marks, मतलब कि बिना सोशियो इकोनॉमिक्स मार्क्स के ये आपका रिजल्ट दिया गया है। सीनियरिटी लिस्ट है वो जब ये पूरी भर्ती कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद फाइनलाइज की जाएगी। और जो रिजल्ट आया है वो तेरह हज़ार छः सौ सत्तावन में से दस हज़ार नौ सौ सत्तानवे में से आया। मैंने भी आपको वैसे यही डाटा दिया था कि लगभग ग्यारह हज़ार पोस्टों का आएगा। मैंने टेलीग्राम पे आपको पता मैं डालता रहता हूँ फटाफट चीज़ें, लेकिन ये जो पोस्ट थी मैंने कहा था कि बढ़ेगी, लेकिन अभी इसमें नहीं पता क्यों नहीं बढ़ेगी, लेकिन हो सकता है आगे कुछ और भी बढ़ जाए। ये जो रोल नंबर दिए हैं ये वो बच्चे सेलेक्टेड है, लेकिन इसमें अपना कट ऑफ आपको नीचे देखने को मिलेगी। तो ये तो रोल नंबर आप देख लेना यहाँ से। अब है जी कट ऑफ देखने के लिए, तो कट ऑफ के लिए मैं आपको ले चलता हूँ, यहाँ पे आ जाओ। देखो अब सबसे पहली बात यह आपको Joining कहाँ करनी है। यहाँ पे लिखा पहला point, the department board corporation allotted to the candidate is provisional, यानी कि प्रोविजनली है, ये चेंज भी हो सकता है फाइनल होने के बाद, यानी कि जब ये रिक्रूटमेंट प्रोसेस फाइनल हो जाएगा उसके बाद चेंज भी हो सकता है, उस उसके बाद तो हो ही जाएगा, उस टाइम भी चेंज हो सकता है। लेकिन जिनको बोर्ड कॉरपोरेशन मिल गया, अगर वो अभी भर्ती में चेंज हो गया तो हो गया, उसके बाद नहीं होगा। लेकिन जिसका कॉमन कैडर है उसका डिपार्टमेंट कभी भी चेंज हो जाएगा, वो बाद की बातें बता देंगे कभी। सीएस के नंबर के अकॉर्डिंग इनको जो ईएसपी कैंडिडेट है उनकी डिपार्टमेंट ग्रेडेशन की चेकिंग करेगा, ये सब चीज़ें लिखी है। और अगर इसमें आपको कोई त्रुटि लगती है, ठीक है, अब त्रुटि क्या है वो सुनो, मतलब मुझे नहीं पता भी त्रुटि है नहीं है, लेकिन बच्चों की जो मेरे पास आई, क्योंकि अभी तो भाई इतनी जल्दी तो मैं भी कुछ नहीं कर पाया, लेकिन बच्चों ने जो मैसेज मेरे पास भेज रखे हैं उसमें कई बच्चे कह रहे हैं जी हमारा स्कोर इससे ज़्यादा था, हमारा नाम नहीं है, यानी कि नंबर ज़्यादा है फिर भी नाम नहीं है। तो अगर आपको लगता है कि मेरा ये था नंबर ज़्यादा, तो अपना सीईटी का स्कोर कार्ड आपके पास होगा, उसको लेकर के आप HSSC ऑफिस में जा सकते हैं। इसमें लिखा भी है कि रिजल्ट को ठीक करने का राइट कमीशन के पास है यदि रिक्वायर्ड है तो। तो अगर आपको लगता है कि मेरा था स्कोर ज़्यादा इससे और फिर भी नहीं आया, तो आप HSSC जा सकते हैं, आज ही ऑफिस खुला मिलेगा आपको। अच्छा, the result of subject एक केस भी हो रखा है पाँच नंबर वाला, ये देखो ये सुमित गहलावत वाला केस का नंबर है तो, और ये एक दूसरा केस है, ये नहीं पता मुझे किसका है, कहाँ गया, एक सेकंड भाई, हम्म एक मिनट, हम्म, हम्म, तो इसके आधार पे आपका होगा ये। अब देखो ये छठा point, the candidate selected as above are advised to report for joining as soon as they get intimation from the same from the nodal authority of their allotted department board corporation. मतलब कि आपको जल्दी से जल्दी Joining करनी है, लेकिन जो आपकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी यानी कि जो आपको मिला है, बोर्ड मिला हो या विभाग मिला हो, जो भी मिला है, उसकी तरफ से आपको इंटीमेशन दिया जाएगा बहुत जल्दी से जल्दी। लेकिन अब क्या है, अब ये इंटीमेशन कहाँ से आएगा? अब कहेंगे जी जो कॉमन कैडर है वो कहाँ जाएंगे, बोर्ड वाले कहाँ जाएंगे? देखो जो बोर्ड कॉर्पोरेशन वाले इंटीमेशन आपको आ जाएगा, तो इंटीमेशन का वेट मत करना। बोर्ड वाले पहले सुनो, बोर्ड वाले जो बोर्ड कॉर्पोरेशन यानी कि जो कॉमन कैडर के अलावा जो चीज़ है उन सभी का हेडक्वार्टर सबका पंचकुला में है। जाने से पहले गूगल कर लेना, वैसे तो मैंने बताया भी था आपको, गूगल कर लेना, गूगल में आपको पता चल जाएगा पंचकुला में या चंडीगढ़ में कहाँ पर उसका हेडक्वार्टर, आपकी Joining होगी वहाँ पे, ठीक है, Joining हो जाएगी वहाँ पे। और चले जाना अपने डॉक्यूमेंट वगैरह लेके निकल लो, वैसे मेरे हिसाब से मतलब दिन में निकल लेना, कोई दिक्कत नहीं, शाम तक पहुंच जाना। दूसरा जो है कॉमन कैडर वाले, आपको कमेंट करके ये मत पूछना जी फलाना फलाना कहाँ है, भाई गूगल कर लो, गूगल पे सब कुछ मिलेगा कि भाई haryana पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये कमेंट करो, उससे बढ़िया आप लोग उस पर कर लो, क्या नाम है, गूगल। अब जी कॉमन कैडर, कॉमन कैडर की Joining होगी चीफ सेक्रेटरी ऑफिस में। अब मैं चीफ सेक्रेटरी ऑफिस की वेबसाइट दिखा देता हूँ। अभी मैं यही चीज़ देख रहा था कि कुछ आया कि नहीं, अभी इस वेबसाइट पे कुछ नहीं आया है, आपको अभी वेट करना पड़ेगा। कॉमन कैडर के लिए यहाँ पे इंटीमेशन आएगा, अभी कुछ ना कुछ नोटिस आएगा, ये आपसे हो सकता है पोस्ट प्रेफरेंस भरवाएं अभी यहाँ पे, या पहले Joining लें फिर बाद में भरवाएं, वो पता चलेगा। यहाँ पे Joining लेंगे तो कैसे लेंगे, क्योंकि दस हज़ार मतलब बच्चे, दस हज़ार से ज़्यादा बच्चों को कॉमन कैडर मिला है, तो वो Joining इतनी आसान होती नहीं या इतनी जल्दी, तो थोड़ा सा वेट करना भी आप जिनको कॉमन कैडर मिला है। जब भी अपडेट होगी मैं आपको शेयर कर दूंगा, मेरे टेलीग्राम पर मैंने बता दिया, ज्वाइन कर लो, ठीक है। दूसरा अब आ जाओ जी यहाँ पे, मैंने क्यों कहा कुछ बच्चों को समझने में गलती हो सकती है, कुछ बच्चों का हो सकता है ना आया हो लेकिन वो एलिजिबल हो। अब देखो जो कट ऑफ है जो गई आसमान में, पता नहीं इतनी कट ऑफ गई कैसे यार, बहुत ज़्यादा चली गई है तो ठीक है। ये जो कट ऑफ है ना, ये वाली, ये इधर, इधर वाली जहाँ मेरा माउस है, ये कट ऑफ मैंने सौ में से बताई थी, लेकिन यहाँ पे ये पिचानवे में से। अब देखो cut off as per C T marks, C T marks का मतलब है कि पिचानवे नंबर में से कितने नंबर पे कट ऑफ है, वो ये है। Cut off as per C T score, C T score का मतलब है प्लस पाँच नंबर सोशियो इकोनॉमिक जुड़ने के बाद सी टी स्कोर होता है वो, ठीक, वो कंप्लीट सी टी स्कोर है, ये सी टी मार्क्स है। तो सी ई टी स्कोर के आधार पर यानी कि पिचानवे नंबर में से जो कट ऑफ है वो है जनरल की seventy seven point eight three। लेकिन अगर सोशियो इकोनॉमिक मार्क्स मिलते हैं, अगर मिलते हैं तो कट ऑफ बढ़ती है जी eighty one point three six nine two.
एससी की ये है सत्तर कुछ, ये चौहत्तर, तिहत्तर, सतहत्तर, बीसीबी की चौहत्तर सत्तानवे, अठहत्तर ग्यारह, ईडब्ल्यू एस की चौहत्तर इकहत्तर और अठहत्तर ग्यारह। अब जो बंदा, ध्यान देना भाई, जो बंदा पिचानवे नंबर में से इतने नंबर ला रहा है, ठीक है, और सौ में से इतने नंबर ला रहा है, इस जो इन दोनों के लिए एलिजिबल है, दोनों कट ऑफ को मतलब क्वालिफाई कर रहा है, उस बच्चे का नंबर है इस लिस्ट में। अब कहे कुछ बच्चों के साथ प्रॉब्लम क्या हुई मैं बताता हूँ, जो मेरे को अभी तक समझ में आया। फॉर एग्जाम्पल कोई एससी का बच्चा था, उसके नंबर है जी इकहत्तर पॉइंट अठारह, ध्यान देना उसके नंबर अभी कितने हैं, इकहत्तर पॉइंट अठारह। ये आप कट ऑफ कितने पे है, सत्तर पॉइंट अठारह पे, लेकिन उसको पाँच नंबर नहीं मिलते, यानी कि वो एलिजिबल नहीं होगा पाँच नंबर के लिए। तो उसके नंबर कितने रहेंगे सीईटी स्कोर में भी इकहत्तर पॉइंट अठारह ही रहेंगे, लेकिन अगर पाँच नंबर मिले तो कट ऑफ एससी की जाएगी चौहत्तर पॉइंट जीरो जीरो, तो उसका सिलेक्शन नहीं होगा। और इस लिस्ट में फिर कह रहा हूँ उसी बच्चे का नाम है जो इस कट ऑफ में भी आ रहा है और इस कट ऑफ में भी आ रहा है पाँच नंबर जुड़ने के बाद। यानी कि जो बच्चा इंडिपेंडेंट है, जिसका पाँच नंबर नहीं मिलना और स्कोर इस, इस वाले से ज़्यादा है, उसका नाम इस लिस्ट में नहीं है। क्यों? क्योंकि वो तब फाइनल होगा उसका नाम जब पाँच नंबर मिलने हैं या नहीं मिलने, ये डिसाइड हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अभी आपका नाम दे देते हैं यहाँ पे, आपके नंबर इकहत्तर थे एससी में, मान लो आपका नंबर यहाँ पे आ रहा है एक तरीके से, नाम दे दिया, और कल को कोर्ट डिसीजन दे दे पाँच नंबर भाई मिलेंगे सबको, तो मिलेंगे तो कट ऑफ ये बन जाएगी, फिर फिर आप सिलेक्शन जोन से बाहर, क्योंकि आपके पास पाँच नंबर नहीं है। ठीक है, तो ऐसे बच्चे जिनके पास पाँच नंबर नहीं है और इस कट ऑफ में क्वालिफाई है इधर वाले में सीटी मार्क्स में, तो उनका नाम अभी नहीं है इसमें, उनको बाद में मिलेगा मौका अगर कोर्ट ने पाँच नंबर हटाए तो। अगर कोर्ट ने पाँच नंबर दे दी तो कट ऑफ ये रहेगी। तो अब फाइनल बात क्या है, जो बच्चा इस कट ऑफ को भी क्वालिफाई कर रहा है पिचानवे में से, और जो बच्चा इस कट ऑफ को क्वालिफाई कर रहा है सौ में से, केवल उसी का सिलेक्शन जोन में अभी नाम है। तो कुछ बच्चों का डाउट तो यहाँ क्लियर हो जाएगा, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे जो इसके अकॉर्डिंग, दोनों के अकॉर्डिंग भी अच्छे नंबर ले रहे हैं, उनका नंबर आना चाहिए था लेकिन उनका नाम नहीं है, तो वो बच्चे HSSC ऑफिस में जाइए, स्कोर, अपना स्कोर कार्ड लेके, अपने डॉक्यूमेंट लेके जाना। ऐसे E S M general cut off देख लो, जो डिसेबल ई एस एम है अड़तीस है, डिपेंडेंट डिसेबल ई एस एम अड़तीस है, सेल्फ ई एस एम सेल्फ है ये पचपन पॉइंट तिरपन जनरल की, और ये पचपन पॉइंट छियासी। अब ये देखो, ये समझ नहीं आया कि पचपन पॉइंट तिरपन पचपन छियासी क्यों है, क्योंकि इनको थोड़ी नंबर मिलते हैं कोई, फिर भी कट ऑफ बढ़ रही है यहाँ पे, ठीक है, फिर भी कट ऑफ बढ़ रही है, इनको कोई नंबर नहीं मिलता, इनका केवल पिचानवे से। तो हो सकता है कोई थोड़ा सा लिखने में एरर हो, क्योंकि और बाकी मैंने देखी और सब सही है, लेकिन बस यहीं पे थोड़ा सा इश्यू, तो ये लिखने में हो सकता है एरर हो।
ओके, अच्छा E S M S C ये कट ऑफ सेल्फ की, ये डी एस एम की, ठीक है, ये भी सेल्फ डी एस एम, ये डिसेबल, ठीक है, डिसेबल डी एस एम की बहुत ज़्यादा कट ऑफ गई। क्यों? क्योंकि पता है जो बच्चा डिसेबल ई एस एम होगा, एक जो भी बच्चे होंगे उनके नंबर अच्छे होंगे, तो इसलिए कट ऑफ यहाँ पे ज़्यादा चली गई, क्योंकि इसमें कोई वो नहीं होता, क्योंकि जनरल में तो जा नहीं सकता ये बच्चा, सॉरी उसमें इसमें लगा दिया होगा। अच्छा B C A E S M ये देख लो कट ऑफ, ये ई एस एम सेल्फ, ये ई एस एम सेल्फ, ये डिपेंडेंट, इसमें डिपेंडेंट कोई नहीं है, वो डिसेबल ई एस एम का डिपेंडेंट है। बी सी बी में ई एस एम की अड़तालीस पॉइंट, ये अड़तालीस, ये वगैरह वगैरह। ई एस पी की कट ऑफ ये दी आपके सामने, ठीक है, ये पी डब्ल्यू डी की कट ऑफ है। पी डब्ल्यू कट ऑफ वही है जो मैंने बताई थी, बस इसको छोड़ करके, क्योंकि इनकी जाती है ज़्यादा, वैसे मैंने आपको बताया था वही है, लेकिन भाई कट ऑफ और कैटेगरी की बहुत ज़्यादा हाई चलेगी, उम्मीद से ज़्यादा, ठीक है। लेकिन मैंने वैसे कम नहीं बताई थी, आप देख लेना मेरा शुरू में जो मैंने सौ बीस बताई थी, मैंने भी लगभग सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सिक्स के आसपास तो बताई थी। अब ये डिसेंडिंग ऑर्डर में देखो, list of candidate allotted to respective department in descending order of their number. आप अपना सर्च कर लेना नंबर, यहाँ पे पीडीएफ है, सर्च हो जाएगा तो सीधा आपका खुल जाएगा। तो इनको कौन से को क्या मिला है वो ये पूरी लिस्ट है, तो ये देख लो यहाँ तक। हम्म, नीचे नीचे कुछ लिखा नहीं है, कुछ भी जो मैंने बता दिया, जो लिखा है, Joining कहाँ होगी, सब कुछ इस वीडियो में। तो जो बच्चा जुड़ा है मैं टेलीग्राम पे जुड़ जाऊँ फटाफट से, और आगे की मैं सूचनाएं वहाँ पे आपको देता रहूँगा, ठीक है भाई। और अगेन आप सभी का बहुत बहुत भाई कॉन्ग्रेचुलेशंस, और जिनका नहीं हुआ भाई उनके लिए भाई अपना और थोड़ी सी मेहनत कीजिए, आगे आपको मौका मिलेगा। धन्यवाद।